राम सहजादपुरा पंचयत के दौरा आने वाला नीम खेड़ा तिगड़ा पे जहां करीब 400 लोग बसे हैं जो पिछले 14-15 सालों से यहां रह रहे हैं और आज तक इन्हें विजली का कोई भी साधन नहीं ऐसा मिल पाया है क्योंकि इनके पास इस जमीन का ना तो कोई नाम है और ना ही इस जमीन को किसी गाओं का नाम दिया गया है और अटल जोती अभियान के द्वारा चलने वाली योजिना जिसमें हर घर में उजाला हो ऐसा प्रावधान होने के बाद भी इस बस्ती नीमन तिगड़ा के लोग आज भी पिछले 15 सालों से अंधेरे में जी रहे हैं और अंधेरे में ही अपना गुजारा कर रहे हैं तो अभी आप लोग कैसे उजियारा करते हैं? डिब भी लेशते हैं दो लीटर तेल मिलते हैं माहिना भार में और पंदरा देन जलती है और माहिना भार में तेल नीक होती आए तो आप लोग फिर पढ़ाई कैसे करते हैं? तो आप लोग फिर पढ़ाई के से करते हैं और व अभी लाइटनिंग जाते हैं अपने इसके लिए कोई कोशिश की कोशिश तो करी थी हमने कम सब कम एक देड़ साल पहले वो समय पर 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 सायद ठाकरी साहब हते और यह जो इसाइड के बीट बेमर हैं बरमा साहब वो भी थे वो समय पर हमने सिकाज करी समझ बात हैं लेकर अउनने हमें बता दी के स्थाय ले आओ जा कर परचिंख पत्र विसने काज हम cu do हुआग होना चाहिए प्ला बाइट होना चाहिए तो मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया है कि जमीन पर रहते हूए इस गाउं को एक नाम मिलें और जमीन पर रहने के सासन से चल रही योजनाओं का इन लोगों को लाव मिले जो ब्लोक बटियागर जिलादा मुमाद प्रदेश के बिजली के अधिकारी हैं वो हैं स्रीमान महेंद राय जी जिनका फोन नंबर है 1495 1638 10 मैं आप सबसे अपील करती हूं कि फोन कर बदलाव की कोशिस करें मैं आरती वालमीक नीम खेडा तिघड़ा से सहजात पुरा पंच्यात बिलोग बटियागर जिलादा मुमाद प्रदेश से इंडिया अनहाट के लिए